हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरी हरी भरी बगिया में आपका स्वागत है। आज का वीडियो प्याज पर है। प्याज को हम कई तरह से लगा सकते हैं। डायरेक्ट बीज से लगा सकते हैं, बीज से पौध तैयार कर लें और उसके बाद लगा सकते हैं, या फिर डायरेक्ट हम इस तरह से प्याज जो उग जाती है ना किचन में, कई बार ऐसा होता है कि हम बहुत सारी प्याज ले आते हैं और इस तरह ये पत्तियाँ निकल आती है इसमें, ये देखिए इस तरह की, तो इसे हम डायरेक्ट लगा देंगे तो बहुत जल्दी इसमें जड़ें निकल आती है और बिल्कुल बहुत ही अच्छा पौधा तैयार हो जाता है। तो इस तरह की प्याज हम खाने में यूज़ नहीं करते हैं, कई बार ऐसा होता है कि हम फेंक देते हैं, तो आप इसे फेंकिए नहीं, आप इस तरह से गमला लीजिए और गमले में इसे लगा दीजिए। तो ये जो मिट्टी मैंने तैयार की हूँ, ये मिट्टी है forty percent garden soil, twenty percent गोबर की खाद, ट्वेंटी परसेंट रेत और ट्वेंटी परसेंट कोकोपीट का मिश्रण है, थोड़ा सा फंगिसाइड। तो सारी चीज़ें डालकर मैंने ये मिश्रण तैयार कर लिया है। तो चलिए इसे हम लगा देते हैं थोड़ी-थोड़ी दूरी पर। थोड़ा सा इस तरह से होल करेंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा नीचे नहीं लगाई जाती है। ये देखिए इस तरह से इसमें पत्तियां पहले से ही निकली हुई है, तो ये पत्तियां ही आगे बढ़ जाएगी, ये पीली पड़कर गिरेगी नहीं पत्तियां। तो बहुत जल्दी जड़ें निकल आती है और ग्रोथ भी बहुत जल्दी होती है। यदि हम पौध तैयार करते हैं बीज से और फिर लगाते हैं तो इसमें थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। तो इस तरह से हम लगा सकते हैं और बहुत ईजिली ग्रो हो जाती है। तो ये देखिए सारे ही मैंने लगा दिए हैं। तो चलिए इसमें हम पानी डाल लेते हैं। ध्यान रहे कि ड्रेनेज की आप इसमें अच्छी व्यवस्था रखें ताकि पानी इसमें इकट्ठा ना हो, पूरा पानी निकल जाए। तो चलिए मैंने अच्छी तरह से एक बार में पानी डाल दिया है। तो अब हम इसे ज़्यादा बार-बार पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। ठंड के मौसम में पाँच छः दिन में, या फिर आपको लगे कि एक या डेढ़ इंच की मिट्टी सूख गई हो तभी आप इसमें पानी डालें। तो ये देखिए दो तीन दिन का रिज़ल्ट है बाद का ये। और ये देखिए आप देख रहे होंगे ग्रोथ में आ गई है प्याज। अब ये 10 से 12 दिन में ही काफ़ी बड़ी हो जाएगी। इसकी पत्तियां तोड़कर हम यूज़ कर सकते हैं और कुछ दिनों बाद इसमें प्याज बन जाएगी अच्छी सी, तब हम इसे उखाड़ लेंगे और पूरी प्याज का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अभी हम पत्तियां तोड़कर यूज़ करेंगे। जितनी इसकी पत्तियां तोड़ेंगे उतनी ही इसमें और नई-नई पत्तियां आएंगी। तो इस तरह से आप भी घर के किचन से निकली हुई जो प्याज होती है इस तरह की, तो उसे लगाकर अपने किचन गार्डन में प्याज उगा सकते हैं बहुत इजी तरीके से। तो चलिए वीडियो ख़त्म करते हैं और यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.